property को लेकर के बहस सबसे ज़्यादा देखा जाता है दादा परदादा की संपत्ति में। और यहीं पर आज आपको ऐसा कुछ महत्वपूर्ण honourable supreme court of India के जजमेंट्स हाईलाइट करते हुए कुछ पॉइंट्स, ट्रिक्स या फिर टेक्निक्स आपको बताऊंगी जिससे आपको ये अंदाज़ा लग जाए कि ancestral property को लेकर के आपको किस तरीके से डील करना है। तो देखिए, property दो तरीके का होता है, एक है ancestral और एक है सेल्फ अक्वायर्ड, पैतृक संपत्ति, स्व अर्जित भूमि। तो ancestral property वो होता है जहाँ पर चार या फिर उससे ज़्यादा पीढ़ियों से संपत्ति चला हुआ आ रहा है, एक जनरेशन से और एक जनरेशन ऑटोमेटिक ट्रांसफर होता रहता है, जनरेशन वेल्थ। और यहीं पर ये संपत्ति में एक बेटे का अधिकार बाय बर्थ होता है, ऑटोमेटिक होता है। father का कंसेंट हो यानी कि पिता का सम्मति हो या फिर ना हो, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अगर मान लीजिए आपके grandfather आपका ये जो संपत्ति इसको अपने बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट कर देना चाहता है, फिर जाकर के वो संपत्ति ancestral property नहीं रहता है, पार्टीशन हो करके वो सेल्फ अक्वायर्ड में कन्वर्ट हो जाता है और हमेशा इसका इक्वली बंटवारा होता है। अगर दो स्टेक होल्डर है तो 50-50। सो बाय बर्थ एक बेटे का अधिकार है। अभी देखिए एक बेटी का क्या अधिकार है, daughters right in ancestral property. तो जब से 2005 में एक अमेंडमेंट लाया गया है और honourable supreme court of India का ये पर्टिकुलर judgement से इस बात का पुष्टि किया गया है, ancestral property joint family property का एक पार्ट होता है। यहाँ पर कोपार्सनर का कंसेप्ट चला हुआ आ रहा है। हालांकि डॉटर को कोपार्सनर पहले नहीं माना जाता था। कोपार्सनर मतलब आपके दादाजी, आपके दादाजी से आपके father, father से आपको मिल रहा है, तो आप लोग कोपार्सनर हो। यहाँ पर डॉटर का पहले का भी कोई जगह नहीं था, एक मेल एंसेस्टर लीनिएज फॉलो किया जाता था। लेकिन honourable supreme court of India Vineeta Sharma versus Rakesh Sharma ये केस में आया हुआ judgement, जिस तरीके से एक बेटे का अधिकार होता है उसी सेम तरीके से एक बेटी का भी इक्वल राइट यहाँ पर दिया गया, समान अधिकार दिया गया। यहाँ पर बताया गया 2005 से पहले अगर कोई father का डेथ हुआ है या फिर 2005 के बाद कोई father का डेथ हुआ है
और कोई भी विल नहीं है।
इस बात का कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। एक बेटी का अधिकार संपत्ति में बाय बर्थ कर दिया गया, एक बेटे का ही तरह। तो इसको कहा जाता है रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट। ये landmark judgement से इस बात का पुष्टि हो जाता है। लेकिन एक डॉटर का भी अधिकार छीना जा सकता है, वो आगे आएगा। और यहीं पर जेंडर इक्वालिटी को तो लाया गया। अभी बात कर लेते हैं कुछ और चीज़ों के बारे में, जैसे कि कोई इंसान वसीयत लिख सकता है ancestral property का। आपको लगेगा कि नहीं नहीं, ancestral property का कोई वसीयत हो नहीं सकता है, लेकिन अगर मैं कहूँ कि हाँ हो सकता है तो आप मानोगे? तो देखो, मान लीजिए ये घर का चार स्टेक होल्डर है, यानी कि चार चार भाई है, यानी कि चार पार्ट में इसको बंटवारा किया जाएगा और यही चार भाई में से आप एक भाई हो। अभी आप मान लो कि आप खुद ये पूरे घर का एक वसीयत लिख करके ऊपर चले गए हो, तो क्या उस वसीयत को मान्यता मिलेगी? जी नहीं, क्योंकि जिस संपत्ति का बंटवारा चार हिस्से में होना है, यानी कि और भी चार पार्टनर्स है, तो आप किस तरीके से अकेले ही पूरे ये हंड्रेड परसेंट property का वसीयत करके जा सकते हो। Will in law, India में विल रिलेटेड सबसे इंपॉर्टेंट कानून में से एक है Hindu Succession Act में सेक्शन थर्टी, वहां पर क्लियरली लिखा गया है कि मिताक्षरा कानून के हिसाब से एक हिंदू किसी को भी अपना संपत्ति विल बना करके देके जा सकता है। ऑनरेबल supreme court 2019 में Radhamma versus H N Muddu Krishnan ये केस में बता के रखे हैं, लेकिन वो अपना उसी हिस्से का लिख सकता है जिस पोर्शन का वो हकदार है, और उसको आप डिस्पोज ऑफ भी कर सकते हो। अपना पोर्शन डिटरमाइन करने के बाद ही वसीयत करके जा सकते हो, नहीं तो उसको कोई और पार्टी आ करके कोर्ट में चैलेंज कर देगा सीधे सीधे और वो खारिज हो जाएगा। तो यहीं पर अब वसीयत लिखने के लिए कुछ फॉर्मेलिटीज आपको मानना पड़ता है, जैसे कि गवाह रखना पड़ता है, आप अपना साउंड माइंड में, मतलब प्रॉपर स्टेट ऑफ माइंड में उसको लिख रहे हो, आप पागल नहीं हो, ऐसा कुछ रूल्स बताया गया है जिसके बारे में मैं यहाँ पर बता के रखी हूँ। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर है, आप देख सकते हो बाद में। अभी यहीं पर आप मान लीजिए दूसरे शादी कर चुके हो, तो बिना डाइवोर्स दिए पहला पत्नी अभी जिंदा है, पहला पत्नी से भी कुछ बच्चा है और दूसरे शादी से भी कुछ बच्चे हैं, तो क्या सेकेंड मैरिज से जो बच्चा आ रहा है उनको संपत्ति में हिस्सा मिलेगा? चलिए जानते हैं। और ये बच्चे जायज़ या फिर नाजायज़ क्या कहलाएगा? माननीय कोर्ट यहाँ पर क्लियर कर रहे हैं, कोई भी बच्चा को जायज़ या फिर नाजायज़ ये टैग हम लोग नहीं दे सकते हैं। ये एक बच्चा के लिए एक मेंटल ट्रॉमा का एक दर्दनाक सिचुएशन पैदा कर देता है। और यहीं पर कोई भी इंसान अगर फर्स्ट वाइफ के जीवित रहने के वक्त सेकेंड वाइफ बनाता है, क्या बोल रही हूँ मैं, तो इसके चलते सेकेंड वाइफ का पति के संपत्ति में क्या अधिकार है? कोई भी अधिकार नहीं है। फर्स्ट वाइफ के जीवित काल में सेकेंड मैरिज एब्सोल्युटली वॉइड हो जाएगा, यानी कि शादी को माना जाएगा शून्य। हिंदू मैरिज एक्ट सेक्शन फाइव इस बात का क्लियर करता है। नाउ बच्चों के बारे में बात करते हैं, तो सेकेंड मैरिज से आया हुआ बच्चों का क्या पिता के संपत्ति पर अधिकार होगा? तो यहीं पर बच्चों के उस पिता के संपत्ति पर पूरा अधिकार होगा जिस तरीके से पहले शादी से आया हुआ बच्चों का होता है, बिल्कुल उस तरीके से। Section 16 of the Hindu Succession Act बात समझ में आई? और यहीं पर एक डॉटर का अधिकार कैसे संपत्ति में छीना जा सकता है मालूम है? अगर कोई father will लिख देता है कि सारा का सारा हिस्सा मैं अपने बेटों को देना चाहता हूँ, अगर ये लिख करके जाते हैं तो डेफिनेटली उस केस में एक डॉटर का अधिकार जा सकता है। लेकिन अगर दबाव में आकर के प्रेशर क्रिएट करके एक father को वसीयत में ऐसा लिखवाया गया है तो उस वसीयत को डेफिनेटली चैलेंज भी कर सकते हैं कोई भी डॉटर। वो संपत्ति क्यों नहीं एक ancestral property हो या फिर वो एक स्व अर्जित भूमि ही क्यों नहीं हो।
अभी जस्ट सजेशन, मान लीजिए आपको वसीयत लिखना है ancestral property का, आपको क्या करना है? स्टेप वन, ancestral property का डिवीजन कीजिए family settlement deed के थ्रू। स्टेप टू,
अभी मान लीजिए बंटवारा हो चुका है, आप जा करके उसको अपने नाम पर म्यूटेशन करवाइए, दाखिल खारिज करवाइए, फिर जा करके विल लिखने के लिए बैठिए। और कैसे विल लिखना है यहाँ पर क्लिक कीजिए, आपको पता चल जाएगा। मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।